मूर्ती विसर्जन के दौरान हाथ सा पिकप वाहन पल्चा 20 लोग सवार 11 लोगों आई चोटे अमरबाड़ा चौड़ई रोज गौधी समाज द्वारा सिपकाली मा की प्रतिमा की मूर्ती विसर्जन करने के लिए सकरबाड़ा जैम ने जा रहे थे इसी दर्वान दिटर्जन ही शामिल गुरेक पिकप वाहन तेज गुपन के लापरवाही से चलाने के कारण अमियंत्रित होकर पिकप वाहन पलग गया वाहन में करीं विए वोग सवाथ है जिसमें पुरूश महिला है वो बच्चे शामिक है 11 लोगों को चिनवारा रेफर किया गया है जिसमें चार की हालत लंभीर बताई जा रही है जिन्हें नाकवर रिफर किया गया अन्य 9 लोगों को अमरवारा अस्पताल में प्राथमी को प्चार कर अपनी घर विजवा गया गया है अमर्वारा टियाई गोपाल सिंग जडोग बताया कि आथा गेंसे आधा किलोमेटर दूर गुआ है बाहन को तेजगती से चलाने और अन्य लापरबाही के चलते हुआ है बाहन मालिक को बुलबाया गया है और पूचताच की जा रही है अमर्वारा CTN से विश्वनाथ नामरोथी रिपोर्ट अबी बाकी मूर्टिये तो विसरदन हो गई थी दो मूर्टिये तो यहां रह गई थी अपने कि अमर्वारा ना जिनका दोनों मूर्टियों को आज विसरदन होना था जिसके तरह आज एक मूर्टिये के शकरवार डेम के लिए जा रहा थे एक पीक अप गारी थी जिसका नंबर इसके चालक द्वारा लापरवाही कूल तरीके से गाड़ी कि देज स्पीट में ले जाके मोड़ के समय उसके द्वारा पलटा दी गए जो बाड़ी पलट गए इससे जी सक लोग उसमाधाय रूप लिए तरीक को बारा लोगों को रेपार्टा दिया है जान मालत तो खत्र खां माल की दिए अभी नहीं के सकते उसके उसके खत्रा था जो तो अग्याट हुआ है तो तांकि कमी पोई इससा कमी नहीं है उसके जारे था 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 सुटी एंवाइब हमेशा समाचार के साथ